नमस्कार, khabro ka panchnama में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika. हम लेकर आए हैं आपके लिए देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor Manish, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। Rahul Gandhi के फिर बिगड़े बोल, प्रधानमंत्री मोदी को बताया इनकॉम्पिटेंट, कहा हिंदुस्तान में नहीं है democracy. Visva-Bharti यूनिवर्सिटी में प्रधानमंत्री मोदी के भाषण से बौखलाई ममता, किया शताब्दी समारोह का बहिष्कार। किसान संगठनों को पैसा देने वाले Khalsa Aid के खिलाफ एनआईए को मिले पुख्ता सबूत, देश में चला रहा आतंकी गतिविधियां। दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने कोरोना वैक्सीन लगाए जाने की नीति का किया ऐलान, शुरुआती दौर में Fifty-one लाख लोगों को लगाई जाएगी वैक्सीन। चीन का साथ देकर बुरे फंसे इमरान खान, Gwadar पर हुआ चीन का कब्जा, कर्ज के जाल में फंसकर छटपटा रहा Pakistan. रुक करते हैं पहली खबर का। किसान आंदोलन पर बढ़ चढ़कर बोलना गांधी परिवार को भारी पड़ गया। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi के नेतृत्व में एक प्रतिनिधि मंडल ने राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपा है। इसमें दो करोड़ लोगों के हस्ताक्षर हैं। इस दौरान Priyanka Gandhi के हंगामे को रोकने के लिए पुलिस ने इन्हें हिरासत में लिया, जिसके बाद Rahul Gandhi को democracy की याद आने लगी। डॉक्टर मनीष, Rahul Gandhi अचानक से ये क्यों कह रहे हैं कि देश में democracy नहीं है?
देखिए, Rahul Gandhi क्या बोलते हैं, क्या समझते हैं और क्या उसका मायने होता है और वो अपने दिमाग में क्या मायने समझते हैं, ये एक पजल है। इसकी ये पहेली कोई बुझा नहीं सकता है, इसको कोई सॉल्व नहीं कर सकता। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये शख्स राष्ट्रपति जी के पास जाता है, सिग्नेचर लेकर के जाता है कि भाई इस कानून को खत्म किया जाए। बाहर आता है, मीडिया के सामने वो प्रधानमंत्री को नकारा बताता है। वो ये कहता है कि ये इनकॉम्पिटेंट आदमी है। जिस शख्स को हिंदुस्तान की जनता ने बहुमत से उसके नाम पे प्रधानमंत्री नियुक्त किया हो, उसको Rahul Gandhi जैसे अक्लमंद शख्स नकारा बता रहे हैं, इनकॉम्पिटेंट बता रहे हैं। अब आपने इतनी सारी बातें कह दी तो ये इस तरह का अटैक, इस तरह के प्रधानमंत्री राष्ट्राध्यक्ष के ऊपर इस तरह का कटाक्ष, वो भी ओपनली आप कहाँ कर सकते हैं? चीन में तो कर नहीं सकते, Pakistan में तो कर नहीं सकते, किसी फासिस्ट स्टेट के अंदर नहीं कर सकते, किसी सोशलिस्ट स्टेट में भी नहीं कर सकते, लेकिन आप यहां कर रहे हैं। और विरोधाभास देखिए कि इतना सब कुछ करने के बाद वो ये भी कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी नहीं है। अच्छा, तो इनको डेमोक्रेसी कैसी चाहिए? तो डेमोक्रेसी का मतलब Rahul Gandhi के लिए वही है कि जो चुनी हुई सरकार हो, जो सर, कैबिनेट का जो फैसला हो, उसको Rahul Gandhi सड़क पे खड़े होकर के उसे फाड़ के फेंक सकते हो, तो उनके लिए डेमोक्रेसी है। और जो कानून संसद में पास हो रहा हो वो इनके हिसाब से डेमोक्रेसी नहीं है। Rahul Gandhi को फिर से कॉलेज में एडमिशन लेने की ज़रूरत है, पॉलिटिकल साइंस पढ़ने की ज़रूरत है, डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है वो समझने की ज़रूरत है।
जी, रुक करते हैं अगली खबर का। पश्चिम बंगाल के विश्व भारती विश्वविद्यालय को 100 साल पूरे हो गए हैं। ऐसे में 24 दिसंबर को इसके शताब्दी समारोह का आयोजन किया गया, लेकिन चौंकाने वाली बात यह रही कि mamta banerjee ने सारे प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए इस कार्यक्रम में हिस्सा नहीं लिया। शताब्दी समारोह में प्रधानमंत्री Narendra Modi, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश कुमार पोखरियाल और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ भी शामिल हुए, लेकिन सीएम mamta banerjee ने इस कार्यक्रम से दूरी बनाकर रखी। डॉक्टर मनीष, आखिर mamta banerjee क्यों इस कार्यक्रम में शामिल नहीं हुई?
देखिए, ये राजनीति जो है इनके सिर पे चढ़ के बोल रहा है। दरअसल mamta banerjee इस पूरे चुनाव में इनसाइडर, आउटसाइडर, बंगाली, नॉन बंगाली का एक मुद्दा उठाना चाह रही हैं। साथ ही साथ वो जितने भी कल्चरल जो सिंबल्स हैं बंगाल के, और उसमें सबसे आग, जो आगे नाम आता है वो गुरुजी रविन्द्रनाथ ठाकुर, रविन्द्रनाथ टैगोर, इनका नाम आता है। और ये शांति निकेतन, ये विश्व भारती विश्वविद्यालय उन्होंने ही स्थापित किया था और प्रधानमंत्री मोदी उसके चांसलर हैं, उसको रोक भी, रोका भी नहीं जा सकता था। और ऐसे कार्यक्रम में प्रोटोकॉल तो यही कहता है कि आपको बुलाया जाए या नहीं बुलाया जाए, अगर कोई कार्यक्रम जिसमें प्रधानमंत्री उपस्थित हैं वहां पे चीफ मिनिस्टर का जाना जरूरी है। अब ये वहां ना जाकर के इस कार्यक्रम से अपनी दूरी बना करके वो उस राजनीति को हवा देना चाहती हैं कि ये जो बीजेपी वाले हैं ये आउटसाइडर हैं, ये बंगला नहीं जानते, बंगाली कल्चर से ये वाकिफ नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी दूसरी तरफ वो लगातार ऐसे मौके को पकड़ना चाहती है जिसमें वो इस बात को साबित कर सके कि अमित शाह या मोदी ये गुजरात के तो हैं, लेकिन गुजरात और बंगाल दोनों ही भारत का हिस्सा है। और इसलिए प्रधानमंत्री मोदी ने आज रविन्द्रनाथ टैगोर को लेकर के उन घटनाओं के बारे में जिक्र किया जिसका वास्ता, जिसका रिश्ता गुजरात से था। तो कहने का मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी और तृणमूल कांग्रेस जो बंगाल के जो रियल मुद्दे हैं बेरोजगारी का या फिर वहाँ पे विकास का, उस मुद्दे को छोड़ के आइडेंटिटी पॉलिटिक्स ये बंगाल अस्मिता के ऊपर राजनीति को जो है हवा दे रही है।
रुक करते हैं किसान आंदोलन का, जिसे लेकर एक सनसनीखेज खुलासा हुआ है। tikri border पर किसानों को हीटिंग पैड, फुट मसाज और दूसरे सामान मुहैया कराने वाले संगठन के आतंकी कनेक्शन सामने आए हैं। Khalsa Aid नाम के जिस संगठन ने किसान संगठन को पैसे और सामान उपलब्ध कराए हैं, उसके खिलाफ एनआईए को पुख्ता सबूत मिले हैं। एनआईए ने Khalsa Aid, Sikh for Justice, Babbar Khalsa जैसे संगठनों के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। एनआईए के अनुसार Khalsa Aid Pakistan के BKI लीडर्स के समर्थन से भारत में आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने की कोशिश में लगा है और Khalsa Aid को होने वाली फंडिंग पंजाब के स्लीपर सेल्स, जेल में बंद आतंकी और उनके परिवार वालों तक पहुंचाई जा रही है। डॉक्टर मनीष, किसान आंदोलन के आड़ में एक बहुत बड़ी आतंकी गतिविधि की प्लानिंग चल रही है और अब एनआईए को इसके पुख्ता सबूत मिले हैं।
देखिए, ये जो किसान आंदोलन हो रहा है इसमें कई सारे लोग ये सवाल का जवाब जानना चाह रहे थे कि आखिर ये पैसा आ कहाँ से रहा है। ये ब्रांडेड मिठाई ट्रक से ट्रक लद के आ रहे हैं, मसाज के लिए वहाँ मशीन रखा हुआ है, वाटर वाटर हीटर भी वहाँ पे, गर्म पानी, अब तो माने लोगों को गर्म गर्मी लगे इसलिए माने हीट करने वाले उस तरह के कपड़े, उस तरह के जैकेट्स। आज तो मैंने सुना कि वहाँ एक मॉल भी खुल गया है जहाँ तमाम कंबल और ये मुफ्त में वहाँ बांटे जा रहे हैं। खाना पीना तो बिल्कुल ही फाइव स्टार होटल की तरह चल रहा है। और तो और वहाँ पे सारी सुविधाएं जो लोगों को मिल रही हैं उसमें एक बहुत ही कॉमन फैक्टर है कि ये सारी चीज़ें जहाँ जहाँ हो रही हैं उसके आगे एक पोस्टर लगा हुआ रहता है जिसमें लिखा हुआ है Khalsa Aid. अब ये Khalsa Aid के बारे में जब तहकीकात किया गया तो मालूम चला कि ये अपने आप में पूरी दुनिया भर में ये ह्यूमैनिटेरियन काम करता है और इसलिए उसका मैं उसकी वेबसाइट पे मैं गया कि कई सारे वो कह रहा है कि भाई बहुत सारे मीडिया वाले बता रहे हैं कि भाई हम ये हैं, हमारे खिलाफ जो है सवाल उठा रहे हैं, हम तो ह्यूमैनिटेरियन एड काम करते हैं। तो मुझे याद आया कि भाई जमातुद दवा जो Pakistan में चलाता है हाफिज सईद, वो भी तो भूकंप आता है या कुछ होता है तो वो हॉस्पिटल चलाता है, सब कुछ चलाता है, और उसी के जरिए इस ह्यूमैनिटेरियन काम की आड़ में वो चंदे इकट्ठा करता है जिसका इस्तेमाल टेररिज्म में करता है। ये बिल्कुल वही पैरेलल है। हिंदू दुनिया भर में जब से 9/11 के बाद से आतंकी संगठनों के फंडिंग के ऊपर सिकंजा कसा गया है, तब से ये तमाम जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं इन लोगों ने अपनी फंडिंग का पूरा तरीका जो है मॉडस ऑपरेंडी बदल दिया है। ये ह्यूमैनिटेरियन एड के नाम पे वो लोगों से चंदा लेते हैं और पैसे का इस्तेमाल वो आतंकी गतिविधियों में करते हैं और कहने के लिए ये भाई ह्यूमैनिटेरियन काम कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि इसका जो नाम आया है Khalsa Aid का नाम, ये हमारे हाथ में वो एनआईए की वो रिपोर्ट है, जो केसेस है उसमें साफ-साफ दिया हुआ है कि भाई ये एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है। अब सवाल ये है कि कई सारे लोग ये पूछ रहे थे कि भाई आप किसान आंदोलन वालों को आप खालिस्तानी क्यों कह रहे हो? खालिस्तानी इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि वहाँ जो ऐशो आराम की चीज़ें मुहैया हो रही है उसे Khalsa Aid करा रहा है और ये हिंदुस्तान के कानून के मुताबिक वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का सहयोगी है, इसलिए इसे खालिस्तानियों के द्वारा प्रायोजित किसान आंदोलन कहा जा रहा है।
जी, रुक करते हैं अगली खबर का। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कोरोना वैक्सीन देने की बात की है। सीएम केजरीवाल ने बताया है कि दिल्ली में कोरोना की वैक्सीन किस तरह से कितने लोगों को लगाई जाएगी। केजरीवाल ने तो इक्यावन लाख लोगों की सूची तैयार करने की घोषणा भी की है, जिन्हें पहले खेप में वैक्सीन लगाया जाना है। कोरोना पर फंसी दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार के इस ऐलान पर राजनीति भी तेज हो गई है। डॉक्टर मनीष, दिल्ली की सरकार कोरोना पर पूरी तरह से विफल रही है। अब केजरीवाल ने ऐलान किया है कि पहले खेप में वो इक्यावन लाख लोगों को वैक्सीन लगाएंगे। कौन होंगे वो इक्यावन लाख? किस आधार पर केजरीवाल सरकार इन इक्यावन लाख लोगों की सूची तैयार करने वाली है?
इसका मतलब है कि आपने इस खबर पे यकीन कर लिया। अरविंद केजरीवाल की राजनीति का यही एक अजीबोगरीब स्टाइल है। इक्यावन लाख होंगे, इक्यावन को दिया जाएगा, बावन को दिया जाएगा, क्या दिया जाएगा, नहीं दिया जाएगा, ये अरविंद केजरीवाल का कंसर्न नहीं है। अब आप देखिए कितनी ज्यादा, अगर ये जिस तरीके से जितना पैसा इसने एड में बहाया है कोरोना के दौरान, जिस तरीके से भाई देश में तीस से ज्यादा मुख्यमंत्री हैं। आपको याद होगा जब लॉकडाउन जब शुरू हुआ था, साढ़े तीन बजे ये टेलीविजन पे आ जाते थे, सारे टेलीविजन चैनल वाले जो उसके इसके पूरे भाषण को लाइव किया करते थे। उस समय इसको लग रहा था कि भाई सिचुएशन जो है हम कंट्रोल कर लेंगे, क्योंकि यहाँ केंद्र सरकार भी बहुत ज़्यादा इसमें दखल की हुई थी, इसके हिसाब से सब कुछ हो रहा था। जैसे जैसे स्थितियां बिगड़ने लगी ये मीडिया से गायब हो गया। फिर टेलीविजन चैनल वाले इसमें कुछ सवाल ना खड़ा करें तो अलग अलग किस्म से जो है टेलीविजन चैनलों को ये पैसे देने लग गया, ऐड चलाने शुरू कर दिया। ये इसका कंसर्न ही नहीं है कि दिल्ली के लोग मरते हैं या बचते हैं, कोरोना होता है नहीं होता है, ये सिर्फ ये घोषणा करने में ये आगे है। ये सबसे आगे रहना चाहता है कि दिल्ली का चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल पहला चीफ मिनिस्टर है जिस जो आगे बढ़ के ये कह रहा है कि हम इक्यावन लाख लोगों को की व्यवस्था हम कर चुके हैं।
भाई लगना होगा सबको लगेगा, हर राज्य में लगेगा, लेकिन ये मीडिया के जरिए, ये जो फेक न्यूज़, झूठे दावे वादे के जरिए मीडिया में छाना और उसके ऊपर राजनीति करने की आदत ये केजरीवाल की है। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि हिंदुस्तान में बहुत सारे लीडर्स झूठ बोलते हैं, लेकिन राजनीति का अगर कोई नटवरलाल है तो अरविंद केजरीवाल है।
नजर डालते हैं अगली खबर पर। चीन का साथ देना इमरान खान को महंगा पड़ रहा है। भारत के खिलाफ सहयोग के लिए Pakistan ने चीन को Gwadar का पोर्ट विकसित करने को दिया था, लेकिन अब चीन Gwadar में मिलिट्री बेस के साथ साथ 10 फीट ऊंची दीवार भी बनाने में जुटा है। CPEC project के तहत बन रहे 30 किलोमीटर लंबी फेंसिंग पर करीब 500 हाई डेफिनेशन कैमरे भी लगाए जाने हैं। दूसरी ओर अब Pakistan को कर्ज के जाल में फंसाने के बाद चीन ने उससे पैसों की गारंटी भी मांग ली है और इमरान खान अब बुरी तरह से फंस गए हैं। डॉक्टर मनीष, इमरान खान हमेशा से चीन का समर्थन करते आए हैं और चीन से ही समर्थन मांगते भी आए हैं कई मुद्दों पर। अब इमरान खान बुरी तरह फंस गए हैं।
देखिए, ये जब आदमी अपनी साइज से ज़्यादा के कपड़े खरीदने लगता है तो वो उसमें उलझता ही है, कोई नई बात नहीं है। और इस पे अगर समझना हो कि किस तरीके से इमरान खान फंस चुका है तो Pakistan के टेलीविज़न चैनलों को जाकर के देखिए कि किस तरीके से वहां का विपक्ष, वहां के एनालिस्ट माथा पीट रहे हैं कि इसने चाइना के हाथों Pakistan को बेच दिया। Gwadar एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एसेट है Pakistan का और ये एक पोर्ट है जहां से चीन एक एक्सप्रेसवे बना रहा है जो जिंगजियांग के इलाके में जाएगा, पूरे Pakistan को कवर करते। इस पूरे प्रोजेक्ट का नाम है सीपेक। अब इसमें तकरीबन 45 बिलियन डॉलर्स का खर्च आना था। चीन अपने फायदे के लिए बना रहा है, लेकिन Pakistan की मूर्खता देखिए कि उसको एक सहारा चाहिए हिंदुस्तान के लिए, मतलब कॉम्पीट करने के लिए, तो वो रोड बना रहा है चीन अपने फायदे के लिए, लेकिन पैसा कौन लगा रहा है? Pakistan का पैसा लग रहा है। Pakistan के पास पैसे नहीं है तो चीन ने अपने ही फायदे के लिए इस प्रोजेक्ट को बनाया और Pakistan को ही इसमें कर्ज दिया। किस रेट पे? तो वहां के एनालिस्ट बताते हैं कि इस कम से कम जो टोटल जो पड़ रहा है वो 17% के ब्याज पे, एक बात। और ये कर्ज के दलदल में Pakistan तो फंस गया। दूसरी कहानी तब शुरू हुई जब Pakistan कश्मीर को लेकर के हिंदुस्तान को नीचा दिखाने के लिए अलग-अलग पैतरेबाजी कर रहा था।
जो इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस की जो कंट्रीज़ हैं उस पर दबाव डाल रहा था, लेकिन वहाँ बात नहीं बनी। तो इन्होंने जो है फिर अपनी हैसियत से ज़्यादा जुबान इन्होंने खोल दी, यूएई और सऊदी अरब को ही सबक सिखाने लग गए। तो ये जो कर्ज इन लोगों ने दे रखे थे, उन्होंने कहा हमें वापस कर दो। जब इन्हें से पैसे मांगे गए कि भाई वापस कर दो, तो Pakistan के पास तो पैसे नहीं, तो चीन से पैसे लेकर के वो अपने कर्ज को वापस कर रहा है। लेकिन चीन तो चीन है। अब ये चीन कह रहा है कि भाई ये सारी मदद तो हम कर रहे हैं, लेकिन हमें गारंटी चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि ये जो बैंक को जो लोन दिया गया है सीपेक के लिए Pakistan को, इसमें भी Pakistan सरकार की सॉवरेन गारंटी मिली हुई है। अब इससे ज्यादा गारंटी क्या हो सकती है? तो इससे ज्यादा गारंटी बस यही हो सकती है जो आपने अपनी खबर के पहले हिस्से में बताया कि धीरे धीरे करके चीन Pakistan के इलाके पे कब्जा करना उसने शुरू कर दिया है। और ये जो Gwadar पोर्ट का जो इलाका है, ये पहला निशाना है जिस पे चीन अपनी पूरी तरह से पकड़ मजबूत करना चाहता है, उसे हड़पना चाहता है। अब ये मुद्दा वहां के विपक्ष ने भी उठा दिया है। पता चल रहा है कि आगे आने वाले दिनों में रैलियां होने वाली है, विरोध प्रदर्शन होने वाला है। तो इमरान खान और Pakistan ये ना घर के रहे ना घाट के रहे।
जी डॉक्टर मनीष, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
khabro ka panchnama में आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।